नमस्कार, आप देख रहे हैं Zee Hindustan और मैं हूं आपके साथ करिश्मा। वक्त हो गया है Ram Ram Hindustan का। सबसे पहले आज हम बात करेंगे चार बड़ी खबरों की। तमाम मेरे सहयोगी आपके साथ जुड़ेंगे Ram Ram Hindustan में। पूजा हमारे साथ जुड़ी हुई है, मीनाक्षी हमारे साथ जुड़ी हुई है, स्टूडियो से हमारे साथ प्रीति जुड़ी हुई रहेंगे। तो चलिए अब पहली बड़ी खबर की बात करते हैं Ram Ram Hindustan में। पहली बड़ी खबर महाराष्ट्र से है, जहां मनसे अध्यक्ष राज ठाकरे ने सूबे के सभी मौलवियों को अल्टीमेटम दिया है। इस वक्त की बड़ी खबर, अल्टीमेटम 3 मई तक का है। अब राज ठाकरे ने क्या कुछ कहा है वो भी सुनिए। दरअसल राज ठाकरे ने कहा है कि 3 मई तक सभी मस्जिदों के लाउड स्पीकर उतर जाने चाहिए। हम तब तक चुप रहेंगे, लेकिन 3 मई तक लाउड स्पीकर नहीं उतरे तो 4 मई से हर मस्जिद के बगल में हनुमान चालीसा बजेगी। तो राज ठाकरे ने यहां पे चिताया है। अब प्रीति के पास आपको लिए चलते हैं स्टूडियो से। प्रीति, दूसरी बड़ी खबर कौन सी है?
बिल्कुल करिश्मा, Ram Ram Hindustan, राम राम आप सभी को। दूसरी बड़ी खबर राजस्थान से है, जहां गहलोत सरकार के एक फैसले पर सवाल खड़े हो गए हैं। करौली हिंसा का हवाला देते हुए सरकार ने हिंदू त्योहारों पर जुलूस, रैली, झंडा, बैनर लगाने पर रोक लगा दी है। अजमेर में स्थानीय प्रशासन ने धारा 144 लगा दी है। सरकार के इस फैसले के खिलाफ लोग सड़कों पर उतर आए हैं। और चलिए तीसरी खबर के लिए पूजा का रुख कर लेते हैं। पूजा, बताइए आज की तीसरी कौन सी बड़ी खबर है?
बिल्कुल, Ram Ram Hindustan और तमाम दर्शक जो इस वक्त हमारे इस खास कार्यक्रम से जुड़े हुए हैं, सभी को मेरी तरफ से राम राम। तो आज की जो तीसरी बड़ी खबर है वो गुजरात के सांबरकांठा से है, जिसे अब लगातार कैराना बनाने की साजिश रची जा रही है। जी हां, रामनवमी के दिन जुलूस पर यहां पत्थरबाजी कर जिस तरह से हिंदू परिवारों को निशाना बनाया जा रहा है, कोई पेट्रोल बम दस्ता अचानक से आता है और हिंदू घरों को निशाना बना रहा है। क्या है इसके पीछे की साजिश, ये हम आपको बताएंगे। और चौथी यानी आखिरी बड़ी खबर के लिए मैं सीधा रुख कर रही हूं मीनाक्षी, राम राम।
बिल्कुल पूजा, सबसे पहले आपको भी राम राम और मेरे तमाम दर्शकों को, Zee Hindustan के तमाम दर्शकों को मेरी तरफ से राम राम। और इसी के साथ आइए रुक करते हैं चौथी बड़ी खबर का। जी हां, देखिए चौथी बड़ी खबर ये उत्तर प्रदेश से है। एक तरफ रामनवमी के दिन जहां अलग अलग राज्यों से अलग अलग तरह की हिंसा की खबरें सामने आई, लेकिन उत्तर प्रदेश से किसी भी तरह की हिंसा की खबर सामने नहीं आई है। और इसी को लेकर अब देखिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी कहा है कि उत्तर प्रदेश में कहीं से भी 800 से ज्यादा रैलियां निकली थी, लेकिन कहीं से भी दंगा फसाद तो छोड़िए, तू तू मैं मैं की आवाज भी नहीं सुनाई दी। और कहीं ना कहीं इसे जिस तरह से सख्ती से निपट रहे हैं योगी आदित्यनाथ तमाम दंगाइयों से, माफियाओं से, उसी का असर माना जा रहा है। और आइए इसी के साथ एक बड़ी खबर भी आपको बता दें, अजान को लेकर देखिए अलग अलग राज्यों में किस तरह से बवाल हो रहा है। महाराष्ट्र में अजान को लेकर देखिए किस तरह से लगातार कहा जा रहा है कि अजान की आवाज को कम किया जाए, लाउड स्पीकर उतारा जाए। इसे लेकर अब साफ तौर पर कह दिया गया है कि अगर अजान को लाउड स्पीकर पर बंद नहीं किया गया तो हनुमान चालीसा भी लाउड स्पीकर पर ही पढ़ा जाएगा। तो ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं। देखिए किस तरह से महाराष्ट्र में लगातार अजान को लेकर विवाद बढ़ता ही जा रहा है। राज ठाकरे सामने आए, उनकी ओर से कहा गया है कि अगर अजान को लाउड स्पीकर पर बंद नहीं किया गया, लाउड स्पीकर नहीं उतारे गए, तो हनुमान चालीसा भी अब लाउड स्पीकर पर ही पढ़े जाएंगे।
तुम्हाला जो काय नमाज पडायचा आहे, तुम्हाला जी काय अजान द्यायची घरामध्ये द्या. शहरांचे रस्ते कशाला अडवताय? शहरांचे फुटपाथ कशाला अडवताय? तो पाच पाच वेळा तुम्ही दिवसभराबंद तिकडे नमाज पडता, बांग देता. एक तर सगळे बेसूर असतात. तर तुमच्या मशिदीच्या बाहेर आम्ही हनुमान चालीसा लावणार म्हणजे लावणार.
और देखिए लगातार किस तरह से अजान का विवाद लाउड स्पीकर पर बजने को लेकर किस तरह से बढ़ रहा है। इसके बाद अलीगढ़ से भी ऐसा ही मामला सामने आया है, जहां अजान को लेकर लाउड स्पीकर पर अगर अजान बंद नहीं किया गया तो एबीवीपी की ओर से साफ तौर पर कहा गया है कि हम भी लाउड स्पीकर पर हनुमान चालीसा बजाएंगे। और बाकायदा इसके लिए देखिए एबीवीपी के जो कार्यकर्ता हैं, जो छात्र हैं एबीवीपी से जुड़े हुए, उन्होंने चंदा इकट्ठा करना भी शुरू कर दिया है। और चंदा इकट्ठा करके उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि अगले कुछ दिनों में जो स्पीकर है वो मंदिरों के ऊपर लग जाएंगे और लाउड स्पीकर वहां से लाउड स्पीकर पे हनुमान चालीसा पढ़ा जाएगा। अभिषेक मेरे सहयोगी मेरे साथ जुड़े हुए। अभिषेक, एक तरफ अजान को लेकर विवाद, लेकिन दूसरी तरफ अब कहा जा रहा है कि एबीवीपी के देखिए कुछ छात्र अलीगढ़ में किस तरह से अब अजान के विरोध में हनुमान चालीसा स्पीकर पर पढ़ने जा रहे हैं। दूसरी तरफ राज ठाकरे ने भी अल्टीमेटम दे दिया है कि अगर जल्दी से जल्दी लाउड स्पीकर नहीं उतारे गए तो हनुमान चालीसा महाराष्ट्र में भी लाउड स्पीकर पर ही पढ़े जाएंगे।
बिल्कुल, देखिए महाराष्ट्र शुरू होकर ये उत्तर प्रदेश और उत्तर प्रदेश से होकर अब न जाने कहाँ कहाँ ये जो स्पीकर और लाउड स्पीकर वाली जो का मुद्दा है वो कहाँ कहाँ तक गर्म होता है। देखिए एक बात तो एबीवीपी या फिर जो महाराष्ट्र के मनसे के अध्यक्ष हैं राज ठाकरे, उनका ये कहना है कि अगर हम लाउड स्पीकर पर हनुमान चालीसा नहीं बजाते, हम लाउड स्पीकर पर अगर आरती नहीं करते, हम लाउड स्पीकर पर अगर अपना पूजा पाठ नहीं करते, तो आखिरकार में 5 टाइम का अजान लाउड स्पीकर पर क्यों होना चाहिए। आप पूजा करते हैं, आप अजान करते हैं, आप जो भी करते हैं वो व्यक्तिगत होना चाहिए, वो व्यक्तिगत चीजें हैं, उसके लिए सारे लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब सरकार को इसमें देखना पड़ेगा कि कहीं ये दंगा का रूप ना ले ले, कहीं इससे एक संवैधानिक सांप्रदायिक कोई दंगा ना भड़के, कोई बड़ी घटना ना घटे, तो सरकार को भी अलर्ट होने की जरूरत है, चाहे उत्तर प्रदेश सरकार हो चाहे महाराष्ट्र सरकार हो।
बिल्कुल बिल्कुल अभिषेक, कुछ ऐसे हालात अब राजस्थान में भी होते हुए दिख रहे हैं करौली हिंसा के बाद से, और गहलोत सरकार के फैसले को लेकर बहुत बवाल यहां पर देखने को मिल रहा है, क्योंकि अब हिंदू त्योहारों पर जुलूस, रैली, झंडा ये सब इस्तेमाल करने पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। और अजमेर में तो स्थानीय प्रशासन ने धारा 144 लागू कर दी है। आपको बता दें गहलोत सरकार के इस फैसले का जमकर विरोध हो रहा है, बवाल यहां देखने को मिल रहा है। यहां तक कि अंबेडकर जयंती, हनुमान जयंती, गुड फ्राइडे पर विशेष सख्ती अब बरती जाएगी। करौली की घटना के मद्देनजर गहलोत सरकार ने यह फैसला लिया है, जिसको लेकर अब यहां पर लगातार बवाल देखने को मिल रहा है। देखिए इसी से जुड़ी एक रिपोर्ट।
नहीं चलेगी। होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ।
कांग्रेस राज में पिंजरे में हिंदू आस्था, हिंदुओं के त्योहार पर पाबंदी का प्रहार। करौली की आग में झुलस चुके राजस्थान में अब नया बखेड़ा शुरू हो गया है। शांति के नाम पर हिंदू आस्था से खिलवाड़ करने पर उतारू हो गई है राजस्थान की कांग्रेस सरकार। हिंदू त्योहारों पर पाबंदियों का ऐसा जोरदार प्रहार किया गया है कि सरकार के फैसले के खिलाफ लोग सड़क पर उतरने लगे हैं। दरअसल राजस्थान में अजमेर प्रशासन ने जो नया फरमान जारी किया उससे हिंदू आस्था को चोट पहुंचना लाजमी है। लेकिन इस बारे में जब अजमेर प्रशासन से पूछा गया तो डीएम ने क्या कहा, आप भी सुनिए।
ये कॉन्शियस डिसीजन लिया गया है कि हमारे जुलूस के अंदर नॉर्मल जुलूस, अजमेर बड़ा शांतिप्रिय शहर भी है, ज़िला भी है, परंतु कुछ ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो जुलूस के अंदर माहौल ख़राब करने का कार्य करते हैं। उसी क्रम के अंदर जो 144 निकाला गया है उसके अंदर ये क्लियर किया जाता है कि जुलूस पे कोई रोक नहीं है, लेकिन जुलूस अगर किया जाएगा तो परमिशन के साथ किया जाएगा।
सुना आपने, डीएम भले ही अब सरकार के आदेश की लीपापोती कर रहे हों, लेकिन ये तो सच है कि आने वाले 14 अप्रैल को अंबेडकर जयंती, महावीर जयंती और 15 अप्रैल को गुड फ्राइडे को अब किसी तरह का जुलूस, मार्च, रैली और सभा लगाने से आपको पहले इजाजत लेनी होगी।
तो आज हम लोग ज्ञापन देने, राज्यपाल के नाम ज्ञापन देने आए हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री के तो कान पे जू नहीं रेंगती है। महावीर जयंती आ रही है, हनुमान जयंती आ रही है, अंबेडकर जयंती आ रही है, तो जब ये धार्मिक कार्य होते हैं तभी गहलोत जी के तुगलकी फरमान क्यों जारी होते हैं?
आपको बता दें कि 2 अप्रैल को राजस्थान के करौली में हिंदू नववर्ष के मौके पर हुई हिंसा में भारी जान माल की क्षति हुई थी। Bureau report, Zee media.
और चलिए बात गुजरात की करते हैं। गुजरात के साबरकांठा में पत्थरबाजी के बाद हिंदू परिवारों का पलायन शुरू हो चुका है। साबरकांठा के हिम्मतनगर में बंजारा बस्ती खाली लोग कर रहे हैं। बंजारा बस्ती में रात को पेट्रोल बम से हमले का आरोप यहां के स्थानीय लोग लगा रहे हैं। 2 दिन में 10 से 12 परिवार अपना घर खाली कर चुके हैं, यहां से जा चुके हैं। दरअसल रामनवमी के दिन जो हिंसा हुई उसके बाद से यहां पर माहौल तनावपूर्ण बना हुआ है। करिश्मा, आपके पास क्या जानकारी है?
बिल्कुल, देखिए रामनवमी को लेकर आपको बता दें प्रीति और अपने दर्शकों को कि अलग अलग राज्यों में हिंसा की तस्वीरें सामने आई। अब जो राज्यों में हिंसा पर इसको लेकर अब सीएम योगी की प्रतिक्रिया सामने आई। उत्तर प्रदेश में दंगाई किसी तरह की हिमाकत नहीं कर पाए, योगी आदित्यनाथ ने कहा। दंगा फसाद दूर की बात है, तू तू मैं मैं तक यहां पर नहीं हुई। उत्तर प्रदेश में 800 से ज्यादा जुलूस शांतिपूर्ण निकले हैं। योगी आदित्यनाथ ने कहा उत्तर प्रदेश में दंगा फसाद के लिए अब कोई जगह नहीं है। तो बड़ी खबर आपको बता रही है उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ देखिए किस तरीके से यहाँ पे चेता भी रही है एक तरीके से। तुषार हमारे साथ लखनऊ से जुड़े हुए। तुषार, हमने देखा रामनवमी के दौरान अलग अलग राज्यों से हिंसा की तस्वीरें आई। योगी आदित्यनाथ का यह कहना कि दंगा फसाद के लिए यूपी में कोई जगह नहीं है, एक तरफ से चेतावनी भी है, कड़ा संदेश भी है।
बिल्कुल, देखिए एक तरह से चेतावनी तो उन दंगाइयों को है जो अक्सर यहाँ पर फसाद करते हैं, दंगा करते हैं, और दूसरी तरफ पुलिस वालों की भी वाहवाही है कि वो पुलिस वाले जो इस बार दंगा फसाद नहीं होने दिया और किसी तरह का यहाँ पर कोई लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन क्रिएट नहीं हुआ। जबकि आपको मैं बताऊं तो रामनवमी और रमजान दोनों एक साथ था और ये एक बहुत बड़ी चुनौती थी उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए, योगी सरकार के लिए, क्योंकि दोनों त्यौहार एक साथ मनाए जा रहे थे और ऐसे में अगर एक भी दंगा नहीं हुआ, 800 से भी अधिक जगहों पर जुलूस निकाले गए और कहीं भी कोई विवाद सामने नहीं आया। जबकि आपने देखा कि तमाम जगहों पे अलग अलग प्रदेशों में कितना बवाल हुआ, कई जगह पे दंगे फसाद हुए, लेकिन उत्तर प्रदेश में ऐसा नहीं हुआ। और इसी को लेकर अब योगी आदित्यनाथ अब अपनी वाहवाही लूट रहे हैं और साफ तौर पे उन्होंने कहा है कि हमारे प्रदेश में कानून व्यवस्था मजबूत है और यहाँ पर किसी तरह का कोई दंगा, किसी तरह का कोई फसाद नहीं हुआ। इसको लेकर उन्होंने पुलिसकर्मियों की भी तारीफ की और उन्होंने साफ कहा कि हम उत्तर प्रदेश में कानून राज स्थापित करेंगे और उन पुलिसकर्मियों की भी तारीफ करते हैं जो यहाँ।
बिल्कुल तुषार, पुलिस की कार्रवाई जिस तरह से रही उसकी तारीफ हुई है, लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर है, मैं ये दर्शकों को बता दूं, देखिए खरगोन से ये बड़ी खबर है, जहां पर खरगोन के खुराफातियों पर मामा का bulldozer बदस्तूर चल रहा है। जी हां, एक बार फिर से जो 5 और घरों पर मामा का bulldozer चला है। जिस तरह से रामनवमी के दिन madhya pradesh में हिंसा की तस्वीरें सामने आई थी, उसके बाद से लगातार मामा का bulldozer एक के बाद एक खुराफातियों के घर पर चल रहा है। उनके दुकानों की, उनके जमीनों की, उनके मकानों की कुर्की की जा रही है। इस सिलसिले में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, एक बार फिर 5 और मकानों पर मामा का bulldozer चला है, यानी कि सख्त कार्रवाई करने की तैयारी में है madhya pradesh की सरकार। और देखिए लगातार आपको तस्वीरें भी हमने दिखाई पहले भी और फिर ये खबर भी आपको बता रहे हैं। मेरे तमाम सहयोगी मेरे साथ जुड़े हुए हैं, फिर एक सुधीर दीक्षित जुड़े हुए हैं खरगोन से मेरे साथ। सुधीर, तीसरे दिन भी मामा का bulldozer खुराफातियों के घरों पर चला है, यानी कि साफ और सीधा संकेत और संदेश देने की कोशिश शिवराज सरकार की ओर से कि कोई बचेगा नहीं, जो गलती करेगा, अपराध करेगा, उसे बख्शा नहीं जाएगा।
बिल्कुल, देखिए इस वक्त हम मौजूद हैं यहाँ पर तालाब चौक इलाके में। इसी जगह से पूरी जो हिंसा है, जो पूरा विवाद है, उसकी शुरुआत इसी जगह से हुई थी। उसके बाद जब प्रशासनिक अमले ने, shivraj singh chouhan का जो प्रशासन है उसने बुलडोजर चलाना शुरू किया, तो आप देख सकते हैं सामने इन दुकानों को जमींदोज किया गया है। ये 16 दुकानें यहाँ पर गिरा दी गई है जिनका कि अवैध निर्माण किया गया था। सामने जो आप गली देख रहे हैं, इस गली में इसी चौराहे पर पूरे विवाद की शुरुआत हुई थी, जिसने खरगोन को सांप्रदायिक हिंसा की आग में झोंक दिया था। फिलहाल आज तीसरा दिन है और यहाँ पर कर्फ्यू अभी जारी है और आगे त्योहारों को देखते हुए इसके जारी रहने की संभावना भी है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि 200 लोगों की पहचान कर ली गई है। अलग अलग सीसीटीवी के जरिए उनकी पहचान की जा रही है, जिनमें बड़े लोग तो हैं ही, लेकिन बताया यह जा रहा है कि कुछ नाबालिग भी उसमें शामिल हैं। लेकिन उनकी पहचान के जरिए उनकी संपत्तियों की पहचान की जाएगी। अब तक 95 से ज्यादा लोगों को हिरासत में लिया जा चुका है। उनमें से 50 के ऊपर कार्रवाई की जा चुकी है। 45 लोगों पर सोमवार को कार्रवाई की गई थी। कल मंगलवार के दिन 5 और संपत्तियों को ढाया गया। और सबसे खास बात, उसमें जो तीन होटल ढाए गए, उनमें एक होटल अलीम शेख नाम के जो
जी जी लगातार सुधीर, बिल्कुल देखिए जिस तरीके से तस्वीरें वहां से आ रही है, फिलहाल शांतिपूर्ण माहौल नजर आ रहा है और साफ तौर पर ये शिवराज सरकार की तरफ से कहा गया कि हम ऐसे लोगों को बख्शेंगे नहीं।
अली,
इसके बाद कहीं ना कहीं सुधीर एक मैसेज बहुत स्ट्रांग गया है, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में लगातार कार्रवाई, उसी मॉडल पर madhya pradesh सरकार है और जो गुंडा माफिया इस तरह की जो हुड़दंग करते हैं उन पर सख्त एक्शन लिया जाएगा। तस्वीर कहीं ना कहीं राज्य के बदलती हुई नजर आ रही है।
बिल्कुल निश्चित तौर पर देखिए, जैसे कहा जाता है ना कि यूपी में बाबा का बुलडोजर चला था, वैसे ही madhya pradesh में एक कहावत इस समय मशहूर हो रही है कि madhya pradesh में मामा का बुलडोजर, यानी यूपी में बाबा का बुलडोजर चल रहा है, वैसे ही madhya pradesh में मामा का बुलडोजर चल रहा है।
जी
और ये जो कार्रवाई के जरिए जो अपराधी है, आरोपी, उनको ये संदेश देने की कोशिश की जा रही है कि अगर आप प्रदेश की फिजा बिगाड़ने का काम करेंगे तो आपके जो मंसूबे हैं उनको इसी तरह जमींदोज कर दिया जाएगा, जिस तरीके से आपकी इस प्रॉपर्टी को जो अवैध निर्माण आपने किया है उसको जमींदोज किया जा रहा है। तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं ये कड़ा संदेश देने की कोशिश है और एक नया प्रावधान और किया गया है कि अब तक तो सिर्फ संपत्ति गिराई जा रही थी, लेकिन।
बिल्कुल बिल्कुल, तो मामा का बुलडोजर पूरी तरह से प्रहार कर रहा है, तेजी से प्रहार कर रहा है और आगे भी करता रहेगा। यही संदेश यहाँ शिवराज सरकार की तरफ से देने की कोशिश की जा रही है। इस बीच एक और बड़ी खबर जो है madhya pradesh से ही, जहां पर पूर्व सीएम Digvijaya Singh पर कई एफआईआर दर्ज हुई है। आपको बता दें, खरगोन हिंसा को लेकर गलत फोटो ट्वीट की गई थी और इसी मामले को लेकर एफआईआर दर्ज हुई है। मुजफ्फरपुर की फोटो को खरगोन का बता दिया था। गलत फोटो ट्वीट करने के मामले में ये एफआईआर दर्ज हुई है, जिनमें भोपाल है, ग्वालियर है, जबलपुर है, सतना है, नर्मदापुरम है। इन जगहों पर पूर्व सीएम Digvijaya Singh के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई है क्योंकि गलत फोटो ट्वीट कर दी गई थी।
मुजफ्फरनगर की फोटो को खरगोन हिंसा से जोड़कर ये फोटो कल Digvijaya Singh ने ट्वीट की थी, जिसको लेकर बेहद विरोध देखने को मिल रहा था और अब एफआईआर दर्ज हुई है।
तो देखिए, एक तरफ मामा का bulldozer तो दूसरी तरफ बाबा का bulldozer, और देश और दुनिया की हर खबर Zee Hindustan पर हर एक अपडेट आपको देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे तमाम सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए थे। आप बने रहे Zee Hindustan के साथ, खबरों का सिलसिला जारी है, लेकिन फिलहाल वक्त छोटे से ब्रेक का है।